नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम मेरे प्यारे नौजवान साथियों। दोस्तों मैं हूं माही और स्वागत करता हूं आपका ab jeetenge पर। पहली बार अगर कोई बच्चा इस वीडियो को देख रहा है या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है तो वो बहुत ध्यान से 2 से 3 मिनट इस वीडियो को देखे और वीडियो देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, जिससे आगे आने वाला कोई भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। देखो दोस्तों, बिना वक्त जाया करते हुए बात कर रहा हूं SSC GD की। जो बच्चे पहले हमसे जुड़े हुए वे जानते होंगे बहुत अच्छे तरीके से कि क्या SSC GD के लिए ab jeetenge कर रहा है। जो बच्चे हमको नहीं जानते उनको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दूंगा कि जीडी में पास कैसे होना है, आपको नौकरी कैसे लेनी होती है जीडी के अंदर। लेकिन सबसे पहले महत्वपूर्ण एक बात सुनिए, आपको पता है कि नहीं कि फॉर्म कब आ रहे हैं? आपने मुझसे कहा सर मुझे पता है फॉर्म 24 नवंबर को आ रहे हैं। कितनी वैकेंसी है? सर ने बताया है कि वैकेंसी 30-32 हजार से ऊपर ही रहेंगी। अब कोई 75 बताता है, कोई 50 बताता है, मुझे मतलब नहीं है। मुझे इतना पता है कि 30,000 तो मेरी मुट्ठी में है, 30,000 में मैं जगह बना दूंगा। दूसरी बात, एग्जाम कब होगा सर ये मुझे नहीं पता है। क्या आपको पता है? ये वीडियो मैं बना चुका हूं कि एग्जाम आपका कब से शुरू हो रहा है। 20 फरवरी से सर मेरा एग्जाम शुरू हो रहा है, ये भी आप समझ चुके हैं। तीसरी बात, उम्र गणना सर कब से हो रही है? जिसको नहीं पता है बता देता हूं, 1 अगस्त से उम्र गणना हो रही है मेरे प्यारे साथियों, यह भी आपको पता चल गया। अब 1 अगस्त के बाद कुछ बच्चों का बहुत बड़ा प्रश्न, मतलब फोन आ रहे हैं उन बच्चों के बार बार। देखिए कौन सा, कि सर एक ये बता दीजिए हमको कि छूट मिलेगी कि नहीं, यानी रिलैक्सेशन मिलेगा कि नहीं उम्र में। भाई नहीं, मैं पहले भी बता चुका हूं मेरे प्यारे मेरे नौजवान साथी, अगर इसमें उम्र निकल गई है तो इमीडिएटली स्विच करना है दूसरे एग्जाम पर। इसमें उम्र में छूट इसलिए नहीं मिलेगी, 19, 21, 22, 23 लगातार भर्ती आ रही है, कैसे कह सकते हो आपके उम्र में छूट मिलेगी? उम्र में छूट मिलती है जब जब बहुत दिन हो जाते हैं, जैसे यूपी पुलिस का एग्जाम 2018 के बाद हुआ ही नहीं कांस्टेबल का।
एक चीज और ध्यान रखनी है आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखो, अगर SSC GD की तैयारी कर रहे हो दोस्तों और आपको बुक से पढ़ने का बहुत ज्यादा शौक है तो आप किसी दूसरी बुक की तरफ भले ही ना जाइए, विश्वास मानिएगा चक्षु प्रकाशन की बात कर रहा हूं और इनकी दोस्तों SSC GD की स्टडी गाइड आती है, सबसे बेहतरीन बुक है, ठीक है। और इसको आप पढ़कर अपनी तैयारी में चार चांद लगा सकते हैं, बिल्कुल जेन्युइन सी बात है। दूसरी बात यह है कि इसके साथ आपको ये टेस्ट पेपर्स भी मिलते हैं, 20 टेस्ट पेपर आप आराम से लगा लीजिए, 20 टेस्ट पेपर आपका काम बन जाएगा दोस्तों। जीडी की भर्ती जो सोच रहा होगा कि नहीं आ रही है तो उसको बता दूं भैया, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, इस किताब को पढ़ लेना, वरना अगली साल भी ऐसे ही कहेंगे कि जीडी की भर्ती नहीं आ रही है। बुक से पढ़ना है तो चक्षु प्रकाशन को पढ़ लीजिए, ठीक है। 20 सैंपल पेपर भी मिलेंगे, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर आप उसको पढ़ सकते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है मेरे दोस्त।
अब अगर एग्जाम होता है तो उसमें मिनिमम 3 साल की छूट मिलेगी।
जैसे आपको जीडी में पिछली बार मिली थी 2022 में, कोविड की वजह से जो बच्चों का फॉर्म नहीं भर पाए थे उनके लिए फिर छूट दी गई थी। अब बिल्कुल नहीं है, इस बहम में आप बिल्कुल मत रहिए, हट जाइए इस बात से अलग, ठीक है। दूसरी बात, एक बच्चा दोस्तों कल हमारा जो ऑलरेडी जिन्होंने बैच ले रखा है वो प्यारे बच्चे हमसे पूछे कि सर ab jeetenge का कोई लेटेस्ट बैच आएगा क्या, क्योंकि हमको ab jeetenge के लाइव बैच में ही पढ़ना है सर, हमको दूसरे बैचों में मजा नहीं आता। तो मैं उस प्यारे साथी को जो भी और जो भी पूछना चाहता है या जो भी कोई नया साथी पहली बार चैनल को देख रहा है, दोस्तों हमारे कोर्स इस तरीके से किफायती हैं कि हर बच्चा उनको अफोर्ड कर सकता है। ध्यान रखना, एक हमारा जो हाईएस्ट बैच है वो 349 का चला हुआ है, अभी भी वो थोड़ा बहुत सिलेबस उसमें रह गया है, वो खत्म होने वाला है। मैं प्यारे बच्चों को बता देना चाहता हूं कि ab jeetenge का नया बैच आने वाला है SSC GD स्पेशल के लिए, और वो बैच आपका अगले 3 से 4 दिन में लॉन्च कर दिया जाएगा यूट्यूब के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, टेलीग्राम के ऊपर और फेसबुक के ऊपर। कहीं भी आप हमसे जुड़े होंगे आपको ये बैच मिल जाएंगे चारों जगह पर। और सबसे अच्छी पांचवी जगह, यानी कहते हैं आप इधर उधर क्यों जुगाड़ लगा रहे हो, डायरेक्ट ऑफिस में जो मालिक बैठा उससे बात करो ना, यानी कौन दोस्तों, डायरेक्ट जाइए एप्लीकेशन पर, लिखिए प्ले स्टोर में ab jeetenge, डाउनलोड करके सीधे बैच पर जाइए, किससे क्या पूछना, कहां घूमना, ठीक है। मैं समझता हूं आप समझ गए होंगे क्या इंफॉर्मेशन है, बिल्कुल सटीक इस बात को समझ लेना। पेपर की डेट निश्चित हो चुकी है, फॉर्म 24 को भर जाएगा। बस आपको दो काम करने, डॉक्यूमेंट का वीडियो बना दूंगा, डॉक्यूमेंट तैयार रखना और साथियों तैयारी कर लीजिए, क्योंकि आखिरी मौका समझिए इसको। इसके बाद हो सकता है मौके बहुत कम रह जाएंगे, क्योंकि आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, बार-बार भर्तियां नहीं आएंगी। अब पिछले एक डेढ़ साल में दोस्तों 1.5 लाख तक की भर्तियां निकल चुकी हैं, हर जगह आपको मौका है। सीआईएसएफ, आईटीबीपी, जीडी में तो सारी फोर्सेस हैं, दिल्ली पुलिस आपके पास है, एमटीएस आपके पास है, जो भी आपको भर्ती चाहिए भाई उसके लिए जमकर तैयारी करिए दोस्तों, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम, गॉड ब्लेस यू मेरे प्यारे साथियों।